आज हम Suzuki Burgman Street 125 का कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में बात करेंगे और कंबाइंड ब्रेकिंग सिलेंडर के बारे में बात करेंगे स्पेशली। तो कंबाइंड ब्रेक सिस्टम सिलेंडर तक पहुंचने के लिए पहले हमको फ्रंट एप्रन को कम्प्लीटली खोल लेना है। फ्रंट एप्रन कैसे खोलते हैं उसका प्रोसीजर मेरे Suzuki Burgman Street 125 का मीटर कंसोल रिपेयरिंग वीडियो में डिटेल में डाला हुआ है, आप ज़रूर सर्च करके देख सकते हैं। तो जो पार्ट उस वीडियो में दिखाया हुआ नहीं था वहीं से आज हम दिखाएंगे। फ्रंट एप्रन को डिसअसेंबल करने के बाद आप हैंडल को थोड़ा सा लेफ्ट राइट घुमाएंगे तो लेफ्ट और राइट में दो पुश लॉक दिखाई देगा और ये पुश लॉक कैसे खोला जाता है इसके ऊपर भी मेरे चैनल में वीडियो डाला हुआ है। स्पार्क प्लग चेंजिंग वीडियो में वो प्रोसीजर आपको मिल जाएगा। तो जो भी हो, हैंडल को लेफ्ट और राइट में घुमाएंगे तो आपको वही पुश लॉक देखने को मिल जाएगा। एक पुश लॉक मैंने खोल के रखा है और दूसरा आपको दिखा दिया। तो उन पुश लॉक्स को खोलेंगे तो पूरा जो मीटर होल्डिंग प्लेट है वो बाहर आ जाएगा। तो completely front apron assembly and meter holding plate को खोल लेने के बाद आपको भीतर की तरफ एक ऐसा सेक्शन दिखाई देगा। यह है कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम असेंबली। ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट असेंबली है। इसके साथ छेड़छाड़ करने से पहले आपको इसकी पूरी जानकारी आवश्यक है। और Suzuki Burgman Street 125 का brake assembly, brake oil line कैसे काम करता है, इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो मेरे चैनल में डाला हुआ है, आप ज़रूर सर्च करके देख सकते हैं। तो ये जो है ये कंबाइंड ब्रेक सिस्टम असेंबली है। इसके सामने के तरफ एक स्क्रू नट आपको दिखाई देगा, ये है फ्रंट ब्रेक लाइन। पीछे के तरफ सेम एक स्क्रू नट दिखाई देगा, ये है rear brake line. These are wired line coming from the brake handle. Actually this is a junction of brake handle and end brake pad. हम आपको बहुत क्लियरली क्लोज व्यू दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। ये है फ्रंट ब्रेक लाइन, ये है बैक ब्रेक लाइन। सामने की तरफ जो ब्लैक बोल्ट आपको दिखाई दे रहा है ये है front brake oil line. Front brake का जो ऑयल लाइन है ये मास्टर सिलेंडर से जो ऑयल आता है वो यहीं से होके नीचे ब्रेक पिस्टन तक जाता है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, इससे आप बिल्कुल भी छेड़छाड़ मत कीजिए, नहीं तो आप दिक्कत में फंस सकते हैं। और एक जो इम्पोर्टेंट चीज है, पीछे की तरफ आप एक स्प्रिंग के साथ एक नट कनेक्टेड देख रहे हैं, एक नट स्क्रू। ये है combined braking system activator nut, मतलब कि इस की पोजीशन से डिटरमिन होता है कि किस रेशियो से फ्रंट और रियर ब्रेक लगेगा। आप इस स्क्रू के साथ कभी भी छेड़खानी मत कीजिए, क्योंकि कंपनी अपने हिसाब से, अपने कैलकुलेशन से 60-40 के हिसाब से फ्रंट और रियर ब्रेक का कॉम्बिनेशन इस नट के जरिए बना के रखता है। आपको अगर सही मेजरमेंट पता नहीं है और आप इसके साथ कुछ छेड़छाड़ किए तो आपका कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम फेल हो सकता है। तो इसको कभी भी हाथ लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ तक कि रियर का जो ब्रेक है वो भी इस सिस्टम से, मतलब कि इस ब्रेक लाइन से एडजस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। फ्रंट का जो लीवर है वो आप इससे थोड़ा बहुत टाइट या लूज कर सकते हैं, पर ये ध्यान में रखिए अगर आप इसको टॉलरेंस से ज़्यादा टाइट या लूज कर दें तो आपका फ्रंट का ब्रेक जैम हो सकता है चलते चलते, नहीं तो लॉक हो सकता है चलते चलते, नहीं तो ब्रेक फेल भी हो सकता है, ब्रेक बिल्कुल काम करना भी बंद कर सकता है और वो हो सकता है चलते चलते, क्योंकि इसका जो ब्रेक ऑयल मूविंग वे है वो बहुत डिटेल में ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में मेरे चैनल में डाला हुआ है। उसे अगर आप स्टडी करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये ब्रेकिंग सिस्टम कितना कॉम्प्लेक्स है। इसलिए इस सेक्शन में आप कोई भी छेड़खानी मत कीजिए। अगर आपका फ्रंट ब्रेक का लीवर थोड़ा सा लूज महसूस हो रहा है तो आप इस नट के मदद से थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट कर सकते हैं ब्रेक फील को टाइट करने के लिए। पर अगर आपको इसका मेजरमेंट पता नहीं है तो आप इससे बिल्कुल भी हाथ मत लगाइए और एक चीज़ गौर करके सुन लीजिए, कान खोल के सुन लीजिए। ये जो ब्रेकिंग सिस्टम है इसके बारे में बाहर का जो रोड साइड मिस्त्री होता है उन लोगों को 99% लोगों को पता नहीं होता है, उनको इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है। तो अगर इसको आप बाहर की किसी रोड साइड मिस्त्री से छेड़छाड़ करवा दिए तो आप मारे गए, क्योंकि इसका जो हिसाब होता है, इसका जो मेजरमेंट होता है, ये किसी को पता नहीं होता। मैं इसे क्लोजली स्टडी किया हूँ इसलिए मुझे इसका मेजरमेंट पता है, और जिसको ये मेजरमेंट पता नहीं है, मैं बहुत सारा रोड साइड टेक्नीशियंस के साथ बात किया, उनसे जानने की कोशिश की, उनको स्टडी किया, तो ये ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में, बर्गमैन का ये जो ब्रेकिंग सिस्टम है इसके बारे में किसी को भी पता नहीं है, किसी को भी नहीं। कम से कम 15 से 20 टेक्नीशियंस के साथ मेरा बात हुआ इसको इसको लेके, तो किसी को भी इसके बारे में पता नहीं। मैं अननोटिस्ड इसका काम करवाने के लिए गया, ऐसे मैं एक्ट किया, पर इसके बारे में किसी को पता नहीं है। बहुतों को तो इस ब्रेकिंग सिस्टम की पोजीशन के बारे में भी कोई पता ठिकाना नहीं है। और एक बहुत ही खतरनाक चीज है, बहुत ही डेंजरस चीज है, हाफ लिटरेट लोग। यूट्यूब में आपको भर भर के इसके ऊपर वीडियोस मिल जाएगा कि ये नाट टाइट कर दो, ये नाट ढीला कर दो तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। उसका आफ्टर इफेक्ट क्या होता है इसके बारे में किसी को पता नहीं, जो भुगत चुका है उनको पता है उसका आफ्टर इफेक्ट क्या है कि उल्टा सीधा ये जो एडजस्टर है इसको घुमा के आप ब्रेक लीवर को एडजस्ट कर दो। दो तीन ऐसे मिसलीडिंग वीडियोस आपको यूट्यूब में मिल जाएगा जो कि दिखा रहा है कि कैसे इसको एडजस्ट किया जाता है, पर ये उसको पता नहीं है या जो इसे फॉलो करते हैं उसे पता नहीं है कि अगर ये जरा सा भी उल्टा सीधा हो जाएगा तो फ्रंट ब्रेक जो है ये रास्ते पर चलते चलते जैम हो सकता है, रास्ते पर चलते चलते ब्रेक लॉक हो सकता है, इससे आपका एक्सीडेंट हो सकता है। आपको ब्रेक दबाने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली ऑयल नीचे जाएगा और पिस्टन को पुश करके ब्रेक को लॉक कर देगा। ऐसा हो चुका है। मेरा एक जान पहचान का एक है जो कि बाहर से काम करवाता है, वो बाहर से काम करवाया ऐसे तो उसका ऐसा हुआ है। और मज़े की बात यह है कि वो जो इंसान है वो यूट्यूब का उस खतरनाक वीडियो को टेक्नीशियन को दिखा के बोला कि ऐसे ऐसे करके मेरा फ्रंट ब्रेक हैंडल जो है उसे थोड़ा सा टाइट कर दो। उस वीडियो को देख के वो रोड साइड टेक्नीशियन वैसा किया तो रास्ते पर चलते चलते उस व्हीकल का फ्रंट ब्रेक ऑटोमेटिकली लॉक होना शुरू हो गया। एक टाइम पे जाके बिल्कुल ही ब्रेक ऑटोमेटिकली जैम होके लग के व्हीकल रुक गया। मैं ऐसे ही हवा में बात नहीं करता हूँ, ये सभी को पता है। मैं सब कुछ प्रैक्टिकली करके दिखा के बात करता हूँ। आप देख सकते हैं कि मैं ब्रेक लीवर्स पुल करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये बहुत ही कंजेस्टेड एरिया है स्कूटर के भीतर, तो हम कोशिश कर रहे हैं दिखाने के लिए। देखिए, जब आप फ्रंट ब्रेक हैंडल को पुल करते हैं तो ये जो फ्रंट का लीवर है ये ऊपर की तरफ जाता है, आप देखिए। और जो रियर ब्रेक हैंडल जब आप पुल करते हैं तो ये पीछे का जो लीवर है वो ऊपर की तरफ जाता है और वही कंबाइंड braking System को एक्टिवेट करता है। तो अब कभी भी रियर ब्रेक को इस असेंबली से एडजस्ट करने की कोशिश मत कीजिए। उसका एडजस्टमेंट का प्रोसीजर पीछे रियर व्हील के पास में है, वो भी मेरे एक वीडियो में दिखाया हुआ है। फ्रंट लीवर को आप थोड़ा सा यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं और ये जो कंबाइंड braking System का रेशियो एडजस्टमेंट स्क्रू है इसे आप बिल्कुल भी हाथ मत लगाइए। और ब्लैक नट जो है, जो ऑयल लाइन है, उसको तो कभी भी आप खोलिए मत, हाथ मत लगाइए। सिर्फ आप फ्रंट ब्रेक हैंडल को थोड़ा बहुत, बहुत ही थोड़ा बहुत इस स्क्रू के जरिए, इस नट स्क्रू के जरिए एडजस्ट कर सकते हैं, पर वो भी प्रेस्क्राइब नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि ब्रेक लूज हो गया है तो आप ब्रेक पैड्स चेंज करवाइए। अगर ब्रेक पैड्स बहुत ज़्यादा घिस जाए तो ब्रेक फील जो है वो लूज हो सकता है, सॉगी सॉगी फील हो सकता है आपको। तो जो भी हो, मेरे से जितना हो सकता था मैंने दिखाने की कोशिश की है, एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। आपका व्हीकल आपका है, किसी भी रोड साइड मिस्त्री से, वो कोई टेक्नीशियन वगैरह नहीं होता है, उनके पास कोई टेक्निकल जानकारी नहीं होती है। ठोक पीट देने से कोई टेक्नीशियन नहीं बन जाता है। इधर उधर का देख के, आइडिया लगा के, इधर उधर का घुमा के कुछ मोटरसाइकिल्स बना दिया, कर दिया, इससे कोई एडवांस्ड सिस्टम का जानकारी उनको नहीं मिल जाता है। उनको एक स्क्रू का पोजीशन भी पता नहीं होता है प्रॉपरली, प्रॉपर टॉर्क का पता नहीं होता है, प्रॉपर टूल्स का पता नहीं होता है, प्रॉपर सिस्टम का पता नहीं होता है। वो सिर्फ मोटरसाइकिल्स को डैमेज कर सकता है और कुछ नहीं। मेरे पास all together seven scooters and motorcycles है, इसलिए मुझे इसके बारे में बहुत अच्छी तरीके से पता है कि रोड साइड मिस्त्रीज कैसे सत्यानाश करते हैं मोटरसाइकिल्स का। कुछ भी हो हथौड़ा लेके ठोकने लगता है, एक स्क्रू खोलेगा, एक नाट खोलेगा, उसके ऊपर ठोकने लगता है। और यूट्यूब में जो खतरनाक वीडियोस डाला हुआ है उनको कुछ भी नहीं पता, ऐसे ही इलिटरेट मिस्त्रीज है, उनको कुछ नहीं पता होता है। ऐसे ही ये नाट घुमा के कर दो, वो नाट घुमा के कर दो करके जो वीडियोस डाला हुआ है वो कितना खतरनाक हो सकता है। आप जिस दिन फंस जाएंगे उस दिन आपको पता चलेगा। अपने व्हीकल की कोई भी काम करने से या करवाने से पहले खुद उस सिस्टम के बारे में अच्छी तरीके से जानकारी हासिल कीजिए। अगर आप जानकर रहेंगे तो आपका जो व्हीकल है वो ठीक रहेगा, कोई उसका कोई नुकसान नहीं कर सकता है। अगर आप खुद काम करते हैं तो वो ठीक है, पर अगर आप बाहर की कोई मिस्त्री से काम करवाते हैं अदर देन कंपनी टेक्नीशियंस, तो आपको ये सारी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो जो भी हो, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए let's talk with Chandan.